नमस्कार, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। संविलियन समेत अन्य मांगों पर शुक्रवार को शिक्षा कर्मियों के महापंचायत में फैसला लिया गया कि अब प्रदेश के पूरे 90 विधानसभाओं में 26 मई को संकल्प शिविर का आयोजन किया जाएगा। इस तरह से आंदोलन को अब आगे बढ़ाया जाएगा। बूढ़ापारा धरना स्थल पर हजारों की संख्या में जुटे शिक्षा कर्मियों ने एक स्वर में आवाज उठाई कि जब तक संविलियन नहीं होगा, आंदोलन जारी रहेगा। इससे पहले भी संविलियन को लेकर पिछले साल 20 नवंबर से 4 दिसंबर तक शिक्षा कर्मियों ने प्रदेश व्यापी आंदोलन किया था। आधी रात को प्रशासन द्वारा मांगे पूरी करने का भरोसा दिए जाने के बाद शिक्षा कर्मियों ने हड़ताल स्थगित कर दी थी। इसके बाद राज्य सरकार ने मुख्य सचिव की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी बनाई थी। कमेटी को तीन माह के भीतर अपनी रिपोर्ट पेश करनी थी, लेकिन पांच माह बाद ये रिपोर्ट पेश की गई। इस रिपोर्ट के बाद भी कोई सकारात्मक परिणाम नहीं मिल पाया। एक मई को सीएस अजय सिंह के साथ हुई बैठक में शिक्षा कर्मियों की मांगों को लेकर सरकार की मंशा स्पष्ट नहीं हो पाई।
आज इस महापंचायत में पूरे प्रदेश से लगभग पचास हज़ार की संख्या में हमारे शिक्षाकर्मी साथी यहाँ पर पहुँचे थे, जिसमें सभी लोगों ने अपनी अपनी बात रखी और सर्वमान्य आम राय से जो है निर्णय हुआ है कि 26 मई को हम पूरे प्रदेश के सभी 90 विधानसभा में एक संविलियन संकल्प दिवस मनाएंगे, जिसमें परिवार के सदस्य, रिश्तेदार और हमारे पढ़ाए हुए बच्चे शामिल होंगे। तो सभी जो सदस्य है जो इससे जुड़े हुए हैं हमारे इस अभियान से, उनकी गिनती कल से ही शुरू हो जाएगी, कितने शिक्षाकर्मी किस किस विधानसभा में है। उसके बाद जो है हमारी पूर्ण, पूर्ण तैयारी होने के बाद 26 मई को एक समय में पूरे छत्तीसगढ़ के सभी विधानसभा में एक साथ यह कार्यक्रम संपन्न होगा। मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि संविलियन हो जाता है तो समस्त मांगे उसी में समाहित है और संविलियन होने से हमारी समस्याओं का स्थायी एवं समग्र समाधान होगा। हम चाहते हैं कि प्रदेश के शिक्षाकर्मियों का वेतन विसंगति दूर करते हुए संविलियन किया जाए और वर्ग तीन की वेतन विसंगति को विशेष रूप से दूर किया जाए। इस मांग को लेकर जो है हम यह अभियान चला रहे हैं और खासकर जो क्रमोन्नत वेतनमान भी उसमें समाहित रहे, तो मुझे लगता है कि संविलियन होने से समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान हो जाएगा, अन्य आठ बिंदु स्वयं समाप्त हो जाएंगे।
For more information, log on to www.glibs.in.